Haryana गवर्नमेंट का बड़ा फैसला, अब हरियाणा में 15 जनवरी 2022 से पचहत्तर परसेंट नौकरियों पर हरियाणा वासियों की भर्ती अनिवार्य होगी। यानी निजी क्षेत्र, जो भी निजी क्षेत्र है उसमें जॉब जो भी क्रिएट होती हैं उनमें पचहत्तर प्रतिशत जॉब हरियाणा वासियों के लिए ही रिजर्व करनी पड़ेंगी। ये बिल और गवर्नर के पास जाने के बाद लॉ में कन्वर्ट हो जाएगा। हरियाणा सरकार ने रोजगार अधिनियम 2020 लागू करने के लिए अधिसूचना जारी कर दी है। अब प्रदेश में 15 जनवरी 2022 से निजी क्षेत्र की नौकरियों में भी आरक्षण नियम प्रभावी माने जाएंगे। रोजगार अधिनियम लागू होने के बाद निजी सेक्टर की कंपनियों के लिए जो भी नौकरियां हैं उसमें हरियाणा के मूल निवासियों को पचहत्तर फीसदी आरक्षण देना अनिवार्य हो जाएगा। मुख्यमंत्री ManoharLal ने प्रदेश को 2024 तक बेरोजगार मुक्त रोजगार युक्त बनाने का टारगेट हासिल करने के लिए इस अधिनियम को बेहद ही अहम और महत्वपूर्ण बताया है। और इसके साथ कहा है कि हरियाणा सरकार सदैव ही युवाओं के साथ रही है। उन्होंने कहा कि किसी प्रकार की चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, प्रदेश सरकार हर समय उनके साथ खड़ी है, यानी युवाओं के साथ खड़ी है और उनको निरंतर रोजगार के अवसर मुहैया करवाने जा रही है। वर्तमान राज्य सरकार ने सत्ता में आने से पहले निजी सेक्टर की नौकरियों में आरक्षण लागू करने का वादा किया था। और यहाँ गवर्नमेंट की तरफ से सीएम ने कहा कि सरकार ने इस वादे को महज दो वर्षों के अंतराल में ही पूरा कर दिया है। ये एक अभूतपूर्व कदम है और इससे हजारों युवा लाभान्वित होंगे। और इसके साथ यहाँ ये भी बताया गया है कि जो ये पचहत्तर परसेंट Reservation होगा ये पंद्रह जनवरी 2022 से निजी क्षेत्र की कंपनियों, सोसाइटियों, trust, limited liability partnership firm, partnership firm के साथ नियोक्ताओं और कोई भी व्यक्ति जो हरियाणा में निर्माण, व्यवसाय करने या कोई सेवा प्रदान करने के उद्देश्य से वेतन, मजदूरी या अन्य पारिश्रमिक पर दस या अधिक व्यक्तियों को काम पर रखता है तो उन पर ये सारे नियम लागू होंगे, यानी कि पचहत्तर प्रतिशत उन्हें हरियाणा वासियों को ही नौकरी देनी पड़ेगी। और इसके साथ साथ एक बात तो और है, जैसे मान लो किसी डिस्ट्रिक्ट में, हरियाणा के किसी डिस्ट्रिक्ट में कोई कंपनी लगी है तो वहाँ जो टेन परसेंट का अलग से Reservation होता है जगह का जहाँ पर वो कंपनी है, उसके अलावा सभी डिस्ट्रिक्ट को शामिल करना पड़ेगा पचहत्तर परसेंट Reservation में। और इसके साथ साथ ये कहा गया है प्राइवेट कंपनियों पर नकेल कसने के लिए कि ट्रस्ट या कंपनी को श्रम विभाग हरियाणा की आधिकारिक वेबसाइट पर उपलब्ध नामित पोर्टल पर सकल मासिक वेतन या जो भी तीस हज़ार रुपये या पचास हज़ार रुपये है से अधिक वेतन प्राप्त करने वाले सभी कर्मचारियों को पंजीकृत करना अनिवार्य होगा। इस अधिनियम के किसी प्रावधान का उल्लंघन एक दंडनीय अपराध होगा, यानी कंडीशन भी रखी गई है।
आप ये भी देख सकते हैं, Haryana government 75% job reservation in private sector 15 जनवरी 2022 से ये लागू है। और आप ये देख सकते हैं Haryana implementation 75 reservation for locals in private job 2 March 2021, ये आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं। Haryana government notified the act in the state gazette effective 2 March. बाद में फिर ये विधानसभा में भी आया था और जो प्राइवेट सेक्टर से संबंधित लोग उन्होंने काफ़ी विरोध भी किया था। इसी विरोध को देखते हुए जो सैलरी की कंडीशन है वो रख दी गई है। यहाँ पर ये आप इसको अच्छे से देख सकते हैं। हरियाणा वासियों के लिए जो बेरोज़गार युवा हैं, प्राइवेट सेक्टर में काफ़ी युवा काम करते हैं, तो इनके लिए एक अच्छी खबर है, राहत भरी खबर है। कुछ मौके ज़रूर बढ़ेंगे इससे। और आगे देखते हैं क्या कुछ रहने वाला है जब जॉब आएंगी, विज्ञापन निकलेंगे।